अलवा शेहर में जगे जगे अवारा पश्वों का जमावडा होने से जहां याताया प्रभावित होता है में दुरघटा होने की संभावना बनी रहती है नगर निगम गाहे बगाहे इन गायों को पकड़ कांजी हाउस चोड़ का इतीशी कर लेती है कुछ दिन बात फिर से यही अवारा गायों का शेहर में जमावडा शुरू हो जाता है यह अवारा गाएं जुंड के रूप में शेहर में विच्ण करती हैं वियस्त बाजारों में कूडे के धेर में इन गायों को भोजन तलाश से देखा जा सकता है दरसल कहने को तो ये अवारा गाएं लेकिन हकीकती है कि इन गाएं के भी मालिक होते हैं जो सुभध दूद निकाल कर इनको अवारा छोड़ देते हैं और समय होते ही अपने घर ले जाते हैं नगर निकम प्रशासन इन अवारा गाएं को पकड़ने के बाद निश्चत जुर्माना लेकर छोड़ देते हैं जुर्मानी की राशी अधिक कर देने से पुछ हद तक अवारा गाएं के विच्चन पर रोख लग जाता है इन अवारा पश्चों से सैक्रो लोग चोटिल हो च कार दे पर निकम जाता है युर्माना दुआ कर देना गाएं के वी मनड़ जाता है जो उन्माना देन तो देना है और तो जदेना है जाता है झाल जाता है तो जुड़ देना है